नौगछिया में मुहर्रम त्यौहार को लेकर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने ताजिया जुलूस निकाली थी, जो नौगछिया शहर में घूम रही थी। तभी यह जुलूस नौगछिया के मकतकिया बाजार पहुंची, जहां जुलूस में एक जोरदार धमाका हुआ, जिससे एक लड़की जो नौगछिया मकतकिया की रहने वाली शंकर चौधरी की पुत्री राधा कुमारी है, वो घायल हो गई। उसके दाहिने आंख में गंभीर चोट आई, जिसे आनन फानन में नौगछिया अनुमंडल अस्पताल भेजा गया। वहीं दूसरी ओर आक्रोशित दूसरे समुदाय के लोगों ने इस धमाके का विरोध करते हुए कहा कि तजिया में गोली बम छोड़ा जा रहा है, यह कहीं से सही नहीं है, जबकि प्रशासन भी मुस्तैद है, फिर भी एक लड़की घायल हो गई। इस पर जल्द से जल्द संज्ञान लेना चाहिए। आक्रोशित लोगों ने नौगछिया के मुख्य सड़क को जाम कर आगजनी कर घंटों बवाल काटा, जिससे आने जाने वाले लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। हालांकि पुलिस शांति कायम करने में लगी हुई है, वहीं अन्य पुलिस बल भी माहौल शांत कराने के लिए घटनास्थल पर पहुंच गए। मकतकिया के रहने वाले ग्रामीणों का कहना है कि हम लोगों के घर में बिजली नहीं थी, हम लोग अपने घर के बाहर बैठे हुए थे, तभी ताजिया जुलूस जा रहा था, उसमें से किसी ने एक बम फेंका, जिससे एक लड़की बुरी तरह से घायल हो गई। जल्द से जल्द इस मामले पर कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं यह मामला इस कदर तूल पकड़ता जा रहा है कि जब हंगामा कर रहे एक समुदाय के युवक को पकड़कर अपनी गाड़ी में बैठाया तो लोग पुलिस का घेराव कर युवक को अपने साथ भगा ले गई। वहीं मौके पर भारी तादाद में पुलिस बल मौजूद रही, स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई थी। वहीं नौगछिया एसडीएम उत्तम कुमार एवं एसडीपीओ दिलीप कुमार मौके पर पहुंचे और लोगों को शांत कराया। लोगों का कहना है कि नौगछिया एसपी जब तक हम लोगों की बातें नहीं मानेंगे तब तक हम लोग नहीं मानने वाले। वहीं मुहर्रम में तजिया के दौरान हुए विवाद को लेकर घायल लड़की राधा ने बताया कि मैं तजिया देख रही थी, उसी दौरान तजिया में जा रहे बच्चे लोग अचानक पटाखा फोड़ने लगे, वो आकर मेरे आंखों में लग गया, जिससे मैं घायल हो गई।
का तजकिला उसी में पछोड़ा के बच्चे का और राधा कुमार की बच्ची है, उसी के आंख में पटाखा लगा, वो इलाज है डॉक्टर चौधरी जी के यहाँ इलाज चल रहा है। इसी समय यहाँ जो है इस रोड को जाम दिया गया है उसके परिजनों के द्वारा। बड़ा दुर्भाग्य है इस पर्व में।
क्या मांग है इनकी, इन्होंने जो सड़क को जाम किया?
मांग उस जो किया है उसको पकड़ने के लिए प्रशासन से कहा जा रहा है और मुआवजा मांग रहा है लोग।
घटना क्या हुआ चाची?
वो तजिया सब देखने लगा, उसी में अब पटाखा छोड़ा के क्या छोड़ा,
हम्म हम्म।
और कहाँ लग गया पटाखा?
आँख में लग गया।
किनको लगाया हुआ चाची?
राधा को,
कौन है आपकी राधा?
मेरा पोती है आशा देवी मसमा।
पोती। आपका क्या नाम हुआ? हाँ, राधा के
अब किस स्थिति क्या है? राधा की स्थिति कैसा आया? ठीक है अब राधा?
अभी तो डॉक्टर कुछ नहीं बोला है,
हम्म। हाँ, कहाँ पे उसको लगा है?
आंख में लगा है। कौन आंख में लगा है?
आँख में लगा है।
हम्म।
हम लोग तो घरे में थे, ये लोग आया तजिया देखने चले हैं तीनों बहन। हम लोग घरे में काम कर रहे थे। अब यही लोग न देखेंगे तजिए देखने आए हम।
आपका क्या नाम हुआ?
प्रेमा
आप कौन है युवती के?
चाची।
कैसे ये हुआ?
वही तजिए देखने में लगे हैं।
किस चीज से?
प्रकाश।
हम्म।
बोल रहा है बम है।
वही है बम है पड़का हम लोग को
कितना देर से हैं यहाँ अस्पताल में?
दो घंटा हो,
क्या बजे घटना हुई है पता है?
हमको ये पता नहीं है।
क्या किस तरह का कंडीशन है अभी?
क्या बोले डॉक्टर साहब?
डॉक्टर साहब तो बोल रहे हैं कि आँख नहीं है, क्या पता, हम तो नहीं देखे।
कुमारी राधा कुमारी यहाँ सब फूट गया है।
की नाम थी बेटी के? नाम केना केना फूटी गेलै? कैसे?
बम चढ़ा है सर, बम चढ़ा है।
हाँ, कहाँ पर खड़ी थी बेटी आपकी?
बगल में पंकज के घर के आगे दिखा रहा है।
अच्छा।
हम सीढ़ी पे खड़े थे ना, उधर से लड़का सब आया, पटाखा सब फोड़ा, हम उधरे देख रहे थे।
हम्म। पटाखा फोड़ा तो क्या हुआ?
हाँ, अचानक आँखें में लग गया।
क्या हो रहा था? तो किस चीज का पटाखा फोड़ रहा था?
नहीं पता, वो नहीं देखे, हम उधर देख रहे थे तेजिया पर।
अब आपके शहर bhagalpur में खुल चुका है पूरे bihar का सबसे बड़ा और premium salon Look Salon. Look Salon में आपको लेडीज और जेंट्स दोनों के लिए सर्विसेज उपलब्ध हैं। लेडीज के लिए hair styling, party makeup, bridal makeup, hair texture, hair treatment, facial and rituals, hands and feet, nail care जैसी सुविधाएं, तो जेंट्स के लिए hair cut and finish, hair colour, hair texture, hair treatment, skin care, beard grooming जैसी सुविधाएं उपलब्ध है। लुक सैलून अपनी सभी प्रकार की सर्विसेज पर 20% की भारी छूट दे रही है। तो अगर आप भी लुक सैलून के बेहतरीन प्रीमियम सर्विसेज की चाहत रखते हैं तो अभी बुकिंग कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए आप मोबाइल नंबर 9199062666 पर संपर्क कर सकते हैं या फिर www.looksalon.in पर जाकर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। एसएसपी bhagalpur को कई वर्षों से फरार चल रहे कुख्यात अपराधी एवं बालू माफिया रविंद्र सिंह के बारे में गुप्त सूचना मिली कि वो bhagalpur और बांका के सीमावर्ती क्षेत्रों में देखा गया है। साथ ही वो किसी बड़ी घटना को अंजाम देने वाला है। सूचना मिलते ही एसएसपी के द्वारा पुलिस उपाधीक्षक विधि व्यवस्था bhagalpur के नेतृत्व में एक छापेमारी दल का गठन किया गया। गठित छापेमारी दल के द्वारा रविंद्र सिंह को बगीचे के बांध पर से खदेड़ कर अवैध देसी कट्टा के साथ गिरफ्तार कर लिया। रविंद्र सिंह के पास से एक देसी कट्टा और दो जिंदा कारतूस बरामद किया गया है। प्रेस वार्ता के दौरान एसएसपी ने बताया कि कुख्यात रविंद्र सिंह कई वर्षों से फरार चल रहा था, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया है।
अब bhagalpur पुलिस के द्वारा एक बड़ी सफलता अर्जित की गई है और एक मोस्ट वांटेड रविंदर मंडल उर्फ रविंदर सिंह, जो कि रुपौली गांव का रहने वाला है, जगदीशपुर थाना अंतर्गत, और ये पिछले 7-8 सालों से पकड़ा नहीं गया था और 7-8 सालों से फरार था और इसके ऊपर 3 हत्या के और 2 डकैती के और 2 रंगदारी के जो कांड दर्ज हैं, जो हम लोग को अभी तक इसका क्रिमिनल हिस्ट्री मिला है। इसके साथ ही साथ पुलिस पर हमला एवं बालू का भी कांड इस पर दर्ज है और इन 7 कांडों में 2 कांड बांका जिला में दर्ज हैं और 5 कांड भागलपुर जिला में दर्ज हैं। इसकी गिरफ्तारी कल दोपहर को SDPO law and order doctor Gaurav के नेतृत्व में एक टीम थी, जिसमें SHO Jagdishpur Amit और SHO bypass TOP Om Prakash, sub inspector Sanjay और sub inspector Parmanand, sub inspector Suraj Singh, Bajra B team प्रभारी और बजरा बी की पूरी टीम इसमें लगी हुई थी। और उन्होंने रुपौली के पास ही एक बगीचा है, वहीं से इसकी गिरफ्तारी हुई और इसके पास से एक देसी कट्टा और साथ में 2 जिंदा कारतूस बरामद हुआ। और हमारी टीम लगातार इससे पूछताछ कर रही है और इसकी जो भी गतिविधियां पूर्व में रही हैं, कौन कौन लोग इसके ग्रुप में शामिल हैं। इसके ग्रुप के पूर्व में भी एक महत्वपूर्ण व्यक्ति को जेल भेजा जा चुका है भागलपुर पुलिस के द्वारा ही, और कौन कौन इसको आश्रय और प्रश्रय देते थे उसकी भी पूछताछ चल रही है। बांका पुलिस की टीम भी इससे पूछताछ कर रही है, तो इसमें जो भी इसके ग्रुप में शामिल है उनकी पहचान की जा रही है, उनके खिलाफ भी हम लोग कार्रवाई करेंगे। और इस प्रकार एक बड़ी सफलता भागलपुर पुलिस के द्वारा अर्जित की गई है। बांका पुलिस के साथ भी संपर्क में है। जैसा मैंने बताया कि वहाँ का एक हत्या का कांड है नवादा ओपी में और अमरपुर थाने का एक हत्या का कांड है जिसमें कि ये वांटेड है। तो हमारी बात हो रही है, उनके वहाँ जो लोकल थाना है उनके द्वारा भी इसको उस संबंधित कांड में रिमांड किया जाएगा।
बालू चोरी का कितना केस हुआ सर इस पर?
बालू का जो केस है हम लोग अभी ले रहे हैं उसका रिकॉर्ड। अभी तक 7 कांड इसके ऊपर जो दर्ज है उसके रिकॉर्ड हम लोग के पास नहीं, उसमें 5 भागलपुर में दर्ज हैं और 2 बांका जिले में दर्ज है, जिसमें कि 3 हत्या का केस दर्ज है और 2 डकैती का केस दर्ज है और 2 रंगदारी का केस दर्ज है।
भागलपुर जिला। कितने सालों से फरार था सर?
ये 7-8 सालों से फरार था।
कई वर्षों के उपरांत नवगठित भागलपुर जिला शतरंज संघ को अखिल बिहार शतरंज संघ ने मान्यता प्रदान कर दी है। विगत कुछ माह से लगातार क्रियाशील होकर शतरंज के विभिन्न स्तर पर खेल आयोजित करने की वजह से अखिल बिहार शतरंज संघ से पूर्ण मान्यता मिल गई है। आशय का पत्र राज्य शतरंज संघ के सचिव धर्मेंद्र कुमार ने जिला शतरंज संघ के अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार सिंह को प्रेषित किया। पटना में हुई राज्य शतरंज संघ की वार्षिक आम सभा में अध्यक्ष दिलजीत खन्ना, सचिव धर्मेंद्र कुमार एवं अन्य ने भागलपुर जिला शतरंज संघ के प्रयासों की प्रशंसा करते हुए संघ की मान्यता के प्रस्ताव को निर्विरोध पारित किया। उक्त बैठक में भागलपुर संघ के उपाध्यक्ष विश्वबंधु उपाध्याय सहित संयुक्त सचिव अंकित कुमार मिश्रा ने शिरकत की थी। विदित हो कि भागलपुर में शतरंज की गतिविधियों की निष्क्रियता को देखते हुए बिहार राज्य शतरंज संघ ने भागलपुर की मान्यता रद्द कर दी थी। इस अवसर पर संघ की बैठक आयोजित कर पूर्ण सदस्यता मिलने पर सभी ने हर्ष व्यक्त किया एवं एक दूसरे को मिठाई खिलाकर जश्न मनाया।
मौके पर संघ के संरक्षक राजीव कांत मिश्रा एवं शंकर दयाल मिश्रा भी मौजूद रहे। डॉक्टर राजीव कांत मिश्रा ने कहा कि इसे स्कूल के बच्चों के बीच ले जाना होगा और सिर्फ प्राइवेट ही नहीं बल्कि सरकारी स्कूलों में भी इस खेल को बढ़ावा देना होगा। भागलपुर जिला शतरंज संघ की नई कार्यकारिणी की भी घोषणा की गई, जिसमें अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर अजय कुमार सिंह, उपाध्यक्ष के रूप में विश्वबंधु उपाध्याय, अमित कुमार झा, पिंकी बनर्जी, पल्लवी, वहीं सचिव अजय कुमार मिश्रा, जबकि संयुक्त सचिव अंकित कुमार मिश्रा, शुभम कुमार, आनंद शेखर, सुयश श्रीवास्तव, कोषाध्यक्ष कुणाल कुमार राय, सह कोषाध्यक्ष निगम मिश्रा, कार्यकारिणी सदस्य पीयूष कुमार झा, हेमंत मिश्रा, आशीष मिश्रा, सुमन सौरभ, मिथुन चक्रवर्ती, शुभम कुमार, मृत्युंजय कुमार को बनाया गया है। आशय की जानकारी संघ के सचिव अजय कुमार मिश्रा ने दी।
पिछले एक सालों में जिस तरह का काम BDCA कर रहा है और जो अचीवमेंट्स है वो इस बात का द्योतक है कि इसके साथ जुड़े हुए सभी लोग काफ़ी कमिटेड हैं और एक साल के अंदर इतनी उपलब्धियां प्राप्त करना कोई साधारण बात नहीं है। कुछ भविष्य के प्लान्स भी यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं और सबसे महत्वपूर्ण बात जिस पर बात हो रही है वो ये हो रही है कि हमें स्कूल के बच्चों को जोड़ना है, नई पीढ़ी को तैयार करना है और उनके अंदर चेस के लिए, शतरंज के लिए इंटरेस्ट जगाना है। इससे हमें दो तरह के फायदे होंगे। सबसे पहली बात कि बच्चों के अंदर जो प्रतिभा है वो खुल करके सामने आएगी और दूसरी बात, जैसा हम सभी लोग इस बात को मानते हैं कि शतरंज खेलने से दिमाग भी लोगों का तीक्ष्ण और प्रखर होता है, इसमें सहायता मिलेगी।
आज कई वर्षों के बाद भागलपुर के एक और खुशी मिली है और वह है कि भागलपुर चेस एसोसिएशन को मान्यता मिलना। कई वर्षों से यहाँ कोई चेस का बॉडी नहीं था, कोई एसोसिएशन नहीं था, इसलिए खेल के प्रति इसमें जो रुझान होता है वो पीछे की तरफ जा रहा था। लोगों में जो भी उत्सुकता थी वो कम हो रही थी और पिछले एक साल से चेस एसोसिएशन का हमें अध्यक्ष बनाया गया और सारे चेस खिलाड़ियों के द्वारा जो एसोसिएशन में सारे सदस्य हैं, सेक्रेटरी हैं, सभी लोगों ने लगातार मेहनत किया और कई तरह का टूर्नामेंट किया, स्टेट लेवल का टूर्नामेंट किया और इस तरह से हम लोग उसको आगे बढ़ाए और इसी कारण से बिहार चेस एसोसिएशन के द्वारा भागलपुर चेस एसोसिएशन को मान्यता दिया गया और इसी खुशी में इसका जश्न मनाने के लिए आज हम लोग यहाँ एकत्रित हुए थे। एक दूसरे को मिठाइयाँ खिलाकर हम लोगों ने खुशी मनाया और यहाँ के लोगों से, यहाँ के गार्जियन से, तमाम लोगों से अनुरोध करता हूँ कि हम लोग चेस को जल्द ही रूट लेवल पर, छोटे बच्चों के लेवल पर, प्राइवेट से लेकर सरकारी स्कूलों तक हम लोग इसको ले जाएंगे, महलों से लेकर झोपड़पट्टी तक ले जाएंगे और हम लोग इसको जन जन का खेल बनाएंगे।
भागलपुर जिला शतरंज संघ को अखिल बिहार बिहार शतरंज संघ द्वारा पूर्ण मान्यता प्राप्त हुआ, जिसके उपलक्ष्य में एक सेलिब्रेशन पार्टी रखा गया था और आगे का कार्यनीति के लिए हम लोग जो है एक बना रहे हैं कि स्कूल तक हम लोग पहुंच पाए, स्कूल इन एवरी वन हो, जिससे कि जितने भी स्कूल में टैलेंटेड प्लेयर है वो निखर के सामने आए और हम लोग उनको स्टेट पे या फिर आगे उनको रिप्रेजेंट करा पाए। इसके लिए बैठक रखा गया।
अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के अवसर पर जयप्रकाश उद्यान में बिहार सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग भागलपुर प्रमंडल द्वारा बाघ दिवस मनाया गया। कार्यक्रम को लेकर वृक्षारोपण का आयोजन किया गया, साथ ही बच्चों के बीच पेंटिंग प्रतियोगिता भी आयोजित की गई। वहीं प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले बच्चों को वन विभाग के पदाधिकारियों द्वारा पुरस्कृत भी किया गया। गौरतलब है कि 29 जुलाई को बाघ दिवस मनाया जाता है। भागलपुर वन विभाग के पदाधिकारी भरत चिंतापल्ली ने कहा कि बाघ दिवस पर हम लोगों का यह कार्यक्रम कराने का मुख्य उद्देश्य है लोगों में बाघ के प्रति जागरूकता बढ़े और उसके बारे में जाने और उसे संरक्षित करें।
जयप्रकाश उद्यान में ये दिवस मना रहा है। सभी गणमान्य व्यक्ति यहाँ पे आए हैं। यहाँ पे रिटायर्ड प्रोफेसर SP राय जी हैं, जयप्रकाश उद्यान के सदस्य हैं, कार्यपालक अध्यक्ष हैं, वॉकिंग क्लब के मेंबर्स हैं, मीडिया मित्र हैं और हमारे साथ अनेक बच्चे भी आज जुड़े हैं अनेक स्कूल से। तो कल हमने एक पेंटिंग कंपटीशन आयोजित किया था और आज एक क्विज़ कंपटीशन का भी प्रोग्राम होने वाला है। इससे पहले आपने भी देखा होगा, हमने टाइगर के रिलेटेड काफ़ी डॉक्यूमेंट्रीज बच्चों को और यहाँ पे जो भी ऑडियंस आए थे सभी को हमने दर्शाया था डॉक्यूमेंट्रीज। प्रयास यही है कि टाइगर के बारे में हम लोगों तक जागरूकता पहुँचाएँ, क्योंकि ग्लोबल टाइगर डे मनाने का एक मुख्य उद्देश्य है कि हम टाइगर के बारे में बस सोचें ही ना, पर उसके बारे में अवेयरनेस भी बढ़ाएं कि हम कैसे टाइगर को कंजर्व कर सकते हैं।